अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे केले की बहुत ही Healthy recipe. तो इसके पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें और शेयर भी करें। तो इसके लिए हम लेंगे केले। तो यहाँ पे मैंने दो केले लिए हैं। आप इससे ज़्यादा पके हुए केले का भी यूज़ कर सकते हैं। होता है ना, जब हमारे घर में केले रहते हैं और ज़्यादा पक जाते हैं तो हमें लगता है कि अब हम इन केलों का क्या करें। तो इस समय आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। हेल्दी होने के साथ साथ ये रेसिपी टेस्टी भी है। तो ये देखिए, केले के छोटे छोटे पीस कर लेंगे और अब हम इसे मैश कर लेंगे। तो अगर आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी डाल के इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैश हो चुका है। तो अब हम इसमें लेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ पे मैंने दो केले लिए हैं तो मैं इसमें 2 कप गेहूं का आटा ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम लेंगे इसमें शक्कर हाफ़ कप, या फिर आपको इसे ज़्यादा मीठा बनाना है तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। हरी इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे इसमें और अब हम इसे ये देखिए इस तरीके से मिलाते जाएंगे। तो हमें अभी इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है, बिना पानी का यूज़ किए ही हमें इसे मिलाना है। जब हमें लगे कि इसमें पानी थोड़ा ऐड करना चाहिए तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ये देखिए अभी तक मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया है और ये लीजिए बिना पानी ऐड किए ही ये डो बन के रेडी हो चुका है। तो अब इस तरीके से हम इसमें पंच लगा लगा के इसे अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे इसमें और फिर से इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पे ये डो बन के रेडी हो चुका है। तो डो बनने के बाद अब हम इसे रेस्ट के लिए नहीं रखेंगे, क्योंकि हमने इसमें पिसी हुई शक्कर का यूज़ किया है जो कि अपना पानी रिलीज़ करती है। तो जैसे ही डो बनेगा वैसे ही हम इसमें ये देखिए इसके बॉल्स बना लेंगे। तो छोटे बड़े आप अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसे बेलना शुरू करेंगे। तो बेलने के टाइम में अगर आपको लगे कि ये नीचे थोड़ा लग रहा है तो आप थोड़ा सा आटा इसमें लगा लें और इसे बेल लें। तो डो को हमें ज़्यादा नरम नहीं करना है, हमें इसे टाइट ही रखना है। तो अब हम कोई कटोरी या ग्लास ले लेंगे या फिर जिस भी शेप का आप इसे बनाना है आपको, आप वो ले सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से हम कट कर लेंगे और इसके साइड्स को निकाल लेंगे। तो अगर आप पूड़ी का शेप इसे नहीं देना चाहते तो आप जैसा कि हम खजूर बनाते हैं उस शेप में भी आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए सारी पूरियाँ रेडी हो चुकी हैं। ये देखिए इसकी थिकनेस। तो यहाँ पे हमने ऑयल गरम कर लिया है, आप चाहें तो घी में भी बना सकते हैं। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो रखेंगे। तो बस सारी पूरियों को हम इसमें ऐड कर देंगे और अब बस अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। जब तक ये दोनों साइड से सिक ना जाए और अच्छे से पक ना जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए ये लगभग लगभग फ्राई हो चुके हैं। तो बस अब हम इसे निकाल लेंगे। ज़्यादा डार्क हम इसे नहीं करेंगे।
तो आप भी इस आसान सी banana की पूरी को बना सकते हैं और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे रख के दो से तीन दिन तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो अपने बच्चों को आप इसे बना के दीजिए, बहुत ही शौक़ से वो इसे खाएंगे क्योंकि ये हेल्दी भी है और हेल्दी होने के साथ साथ ये टेस्टी भी है। तो यहाँ पे ये लीजिए, पूरियाँ बन के रेडी हो चुकी हैं। तो अब से जब भी आपके घर में केले ज़्यादा पक जाएं तो आप झटपट से इस रेसिपी को बनाएं। इसे बनाने में टाइम तो कम लगता ही है, साथ ही ये हेल्दी और टेस्टी भी होते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.